समूह के रूप में भिन्न और भिन्नों के गुणज। अठारह बिंदुओं के संग्रह एक बटा तीन। अठारह बिंदुओं के संग्रह का दो बटा तीन, यानी अठारह बिंदुओं का दो बटा तीन का अर्थ है अठारह भाग तीन बराबर छः और छः गुणा दो बराबर बारह। अब हम एक उदाहरण दर्जन का लेते हैं। दर्जन का एक बटा चार इसका क्या अर्थ हो सकता है? दर्जन बारह, एक बटा चार दर्जन का मतलब बारह भाग चार बराबर तीन, उत्तर तीन केले। अभी दर्जन का तीन बटा चार का अर्थ कितने केले? बारह भाग चार बराबर तीन। बारह को चार से विभाजित किया तो तीन आया। तीन गुणा तीन बराबर नौ, तीन को तीन से गुणा, इसलिए तीन बटा चार डजन का भाग यानी नौ केले। कक्षा पांचवी में उनके पसंदीदा खेल के बारे में सर्वेक्षण किया गया था, जिसका पाई चार्ट कुछ इस प्रकार बना। सबसे लोकप्रिय खेल कौन सा है? क्योंकि एक बटा दो बड़ा है एक बटा चार से, एक बटा चार बड़ा है एक बटा आठ से। बच्चों ने किस भिन्न को चुना? Cricket, basketball, football, kho kho. यदि 200 छात्रों का सर्वेक्षण किया गया तो कितने छात्रों ने क्रिकेट को चुना? हम पाते हैं एक बटा दो यानी एक बटा दो गुना दो सौ बटा एक बराबर सौ, क्रिकेट सौ, फुटबॉल एक बटा चार गुना दो सौ बटा एक बराबर पचास, दो सौ का एक चौथाई यानी पचास, पचास फुटबॉल। बास्केटबॉल दो सौ का एक बटा आठवां भाग यानी एक बटा आठ गुना दो सौ बटा एक बराबर पच्चीस, पच्चीस बास्केटबॉल। खो खो दो सौ का एक बटा आठवां भाग यानी एक बटा आठ गुना दो सौ बटा एक बराबर पच्चीस, खो खो भी पच्चीस। सर्वेक्षण से बने ग्राफ को देखकर हमें बच्चों के पसंदीदा खेल के बारे में पता चलता है। कक्षा के छात्रों का सबसे लोकप्रिय खेल क्रिकेट है। रुपए का एक बटा दो हिस्सा मतलब कितने पैसे? एक रुपया बराबर सौ पैसे, इसलिए एक बटा दो रुपया यानी सौ भाग दो बराबर पचास पैसे। रुपये का दो बटा पाँच भाग यानी कितने पैसे? दो बटा पाँच सौ पैसों से मतलब सौ भाग पाँच बराबर बीस और उसको दो से गुणा यानी उत्तर है चालीस। तो रुपए में से दो बटा पाँच बराबर चालीस पैसे।
विषमहर या असमहर भिन्नों को घटाना। सत्रह बटा अठारह घटा पाँच बटा बारह बराबर कितना? अठारह और बारह का सामान्य हर है छत्तीस। सत्रह गुना दो बटा अठारह गुना दो घटा पाँच गुना तीन बटा बारह गुना तीन। चौंतीस बटा छत्तीस घटा पंद्रह बटा छत्तीस। चौंतीस घटा पंद्रह बटा छत्तीस बराबर उन्नीस बटा छत्तीस। अनीता ने पाँच गुना एक बटा दो मीटर रस्सी के रोल से तीन और दो बटा तीन मीटर भाग काटा। अब उसके पास कितनी रस्सी बची है? मिश्रित भिन्नों को अंशाधिक भिन्नों में बदले। अनीता ने तीन और दो बटा तीन बराबर ग्यारह बटा तीन मीटर रस्सी काटी। तीन गुना तीन बराबर नौ और नौ अधिक दो बराबर ग्यारह। रस्सी की कुल लंबाई पाँच और एक बटा दो अंशाधिक भिन्न थी। पाँच और एक बटा दो बराबर ग्यारह बटा दो रस्सी की कुल लंबाई। पाँच गुना दो बराबर दस और दस अधिक एक बराबर ग्यारह। कुल लंबाई घटा काटी गई रस्सी कुल मिलाकर बची रस्सी, यानी ग्यारह बटा दो घटा ग्यारह बटा तीन, दो और तीन की गुणज संख्या है छः। ग्यारह गुणा तीन बटा दो गुणा तीन घटा ग्यारह गुणा दो बटा तीन गुणा दो, हर दो गुणा तीन और हर तीन गुणा दो, तैतीस घटा बाईस बटा छः बराबर ग्यारह बटा छः मीटर रस्सी बची, बराबर एक पूर्णांक पाँच बटा छः मीटर। हम ग्यारह बराबर छः अधिक पाँच को मिश्रित भिन्न में परिवर्तित करते हैं। हमने क्या सीखा? असमहर भिन्नों को घटाने के लिए हम उन्हें समहर भिन्न के रूप में बदलते हैं और फिर घटाते हैं। एक संग्रह के भिन्न और भिन्न के गुणज। स्वाध्याय। दीपिका के पास एक मीटर कपड़ा था। ड्रेस सिलाने के लिए उसने तीन बटा पाँच कपड़ा इस्तेमाल किया। उसके पास कितना कपड़ा बचा था? निम्नलिखित क्या है? एक बटा पाँच घंटे बराबर कितने मिनट? एक बटा पाँच पंद्रह लीटर से कितने लीटर? तीस पुस्तकों का दो बटा तीन खोजे। बाईस किलो का सात बटा ग्यारह खोजे। पैंसठ गेंदों का पाँच बटा तेरह खोजे। निम्नलिखित आकृति के तीन बटा चार भाग लिखिए। उस भिन्न पर गोल बनाइए जो एक साथ जोड़कर बनाते हैं। सही विकल्प चुने। गुड़हल के फूल प्रत्येक पंखुड़ी उस फूल का टिंब टिंब भाग होती है। एक बटा पाँच, दो बटा पाँच और चार बटा पाँच।